दोस्तों NCE-RT की तरफ से नया recruitment का notification जारी किया गया है हमजी दोस्तों 3-4 दिन पहले मैंने आपको जिस recruitment की update प्रवाइड कराई थी उससे अलग recruitment आई है NCE-RT ये तरफ से PZTT, PZTPRT की recruitment है NTT की भी vacancy हैं और non teaching staff की भी है तो काफी बड़ी मातरा में यहां पदों के लिए vacancy आई हुई है दोस्तों जिस प्रकार से notification जारी किया जा रही है NCE-RT के तरफ से पिछले सब्ता notification आया था और आप फिर से जारी कर दिया गया है तो उसे देखते हुए लग रहा है कि regular basis permanent staff है ही नहीं किसी भी department में अगर हम बात करें सिक्षकों की बात करते हैं तो NCE-RT जैसे department में regular basis का staff नहीं होना माइने रखता है अपने आप में तो यहां पे एक और contactable basis की teachers recruitment का विज्यापन जारी कर दिया गया है बिल्कुल विस्तार से आपके साथ इस वीडियो में शेयर करेंगे आफ वीडियो को शुरू से लेके आखिल तक जरू से जरूर देखें और all over India level से teachers recruitment से जुड़ी latest updates सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस YouTube channel को जरू से जरू सबस्क्राइब कर लें तो ठीक है दोस्तर शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो और एक एक करके सभी पदों का विवरन देख लेते हैं मैं फिर से बता देता हूँ PZT TZT के लगबग सभी सब्जेक्ट्स हैं आप देखेंगे तो TZT की हैं, लेबरेटी अटेंडनेंट की भी रिकूट्मेंट आई हुई है और ओफिस असिस्टेंट की भी है और ये देखें दोस्तो रिकूट्मेंट कहां से आ रही है सबसे पहले आप यह देख लीजिए यह देखे दोस्तों यह recruitment आ रही है Regional Institute of Education महसूर की तरफ से National Council of Education Research Training New Delhi New Delhi के लिए नहीं है दोस्तों मैं फिर से बता देता हूँ Regional Institute of Education महसूर की तरफ से recruitment है यह NCERT का ही एक institute है वाकिन interview conduct कराया जा रहा है Institute में जो principles का chamber है वहाँ पे conduct कराया जाएगा contextual basis की recruitment है एक साल के लिए यह job होगी या जब तक regular employee duty join नहीं करते हैं तब तक यह पूरा schedule है PZT का जो interview है वो 1623 कराया जाएगा PZT के लिए qualification concerned subject में master's degree आपके पास होनी चाहिए 50% के साथ concerned subject की list यहाँ यह दर्शादी गई है यह देखें दोस्तों यह subject है यह concerned subject दिये गई है आप यह देख लीजिएगा PZT में math, accountancy, hindi, english, computer science, guidance and counseling की है और timing भी आप यहाँ से देख सकते है PZT maths का प्रातर 10 बजे, commerce का 11 बजे, hindi का 12, english का 2 बजे, PZT, computer science, 3 बजे, PZT, guidance and counseling का 4 बजे, conduct कराया जाएगा इसी तरह से 16233 को ही computer assistant एक post है इनका भी 16233 शाम 5 बजे, interview conduct कराया जाएगा दोस्तो काफी लंबा चोड़ा notification है आपको हमारे telegram channel पर provide करा दिया जाएगा और हमारे telegram channel का link वीडियो के नीचे description में आपको मिल जाएगा आप वहाँ से download कर सकते हैं और RIE मैसूर की official website पर भी available है और दोस्तो official website पर कहाँ available है वो जानकारी भी आपको इस वीडियो में आगे मिल जाएगी आप वहाँ से भी download कर सकते हैं concerned subject में graduation उसे के साथ साथ beard और tet भी आपका clear होना आविशक है 276,250 रुपे परमंद मिलेगी अपरेज लिमिट TZT के लिए 35 साल है और जहां तक PZT के बात है अपरेज लिमिट 40 साल है 27,500 रुपे यहां दी जाएगी 362,023 को इंटरिव्यू है WET Yoga का 26,274 साल या परेज लिमिट 35 साल 362,023 को ही है WET Home Science का और Computer Science का और Dance का और Drama का और Drawing and Painting का Semiprofessional Assistant Librarian का और Primary Teacher का जो इंटरिव्यू है वो 5,2,023 को पराता है 10 बुजे कंड़क्ट कराया जाएगा 10 प्लस तुप चास परतिशत अंकों के साथ उसी के साथ D.A.D. आपने कर रखिए या B.A.D. कर रखिए या B.E.I.E.A.D. आपने कर रखिए हो 21,250 सेरली मिलेगी अपरेज लिमिट 30 साल है Pre-Primary Nursery LKZ and UKZ तीन पोस्ट है 10 प्लस तुप चास परतिशत अंकों के साथ उसी के साथ साथ आपने D.A.D. Entity और Diploma in E.W.C.E. आपने कर रखा हो 5 है 2023 प्राथ 11 आप ज़े इंट्रिवी कंड़क्ट कराया जाएगा Vocational Teacher के इंट्रिवी भी 5 है 2023 इसको कंड़क्ट कराया जा रही है Laboratory Assistant के भी और Laboratory Assistance Cyclosy Office Assistant के भी 5 है 2023 इसको ही इंट्रिवी कंड़क्ट कराया जा रहे है तो यह देख सकते हैं दोस्ते यह notification जारी कर दिया गया है Official website है riemaisool.ac.in यह official website है riemaisool.ac.in Official website पे वेकिन से notification पे आप क्लिक करेंगे तो Detail notification आपके सामने डाउनलोड हो जाएगा देगे समय सीमा पे आप इंट्रिवी के लिए जा सकते हैं तो ठीक है दोस्तों यही जानकरी आप तक पहुंचाएं थे वीडियो के मार्दियों से फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ तब तक के लिए नमेश्कार